स्वागत करता हूँ आप सभी साथियों को आज के इस न्यू वीडियो में। देखिए साथियों, इस वीडियो में आज कुछ ऐसे पॉइंट पर चर्चा करने वाले हैं जो आपको सातवीं चरण शिक्षक वाले में रिजेक्ट होने से बचा सकता है। अगर आप में यह गलतियाँ या खामियाँ रही तो आप सातवीं चरण शिक्षक बहाली में रिजेक्ट हो सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या क्या पॉइंट्स है, इस पर चर्चा करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट टाइम पर मिलती रहे।
शिक्षक बहाली से संबंधित देखिए साथियों, जैसा कि आपके सामने में कुछ पॉइंट्स दिख रहा होगा, चलिए इस पर चर्चा करते हैं। साथियों, इन पॉइंट्स के कारण बहुत से अभ्यर्थी छठे चरण में वंचित रहे हैं, मतलब उनको रिजेक्ट कर दिया गया है। आपका भी ऐसा ना हो आगे, इसी कारण आप निश्चित रूप से आज के वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर कोई कमी और खामियां रही तो इसका सुधार जरूर कीजिएगा आप। देखिए, पहले नंबर पर आपको दिख रहा होगा training session and CTET year mismatch, मतलब आपका सीटेट वैलिड है या नहीं है आपके ट्रेनिंग सर्टिफिकेट से। देखिए साथियों, आपको आसान भाषा में बोले तो सपोज कीजिए कि आपका ट्रेनिंग का सेशन 18-20 है, ट्रेनिंग का सेशन 18-20 है और आप सीटेट 2018 में ही पास है, तो आपका सीटेट वैलिड होगा या नहीं होगा। सीटेट को वैलिड होने के लिए अगर आपका ट्रेनिंग का फर्स्ट ईयर क्लियर है, उसके बाद अगर आप सीटेट पास होते हैं तो आपका सीटेट वैलिड होगा, या आपका अगर 2 साल कंप्लीट है ट्रेनिंग का तो फिर भी सीटेट वैलिड होगा। अगर आप एक ईयर कंप्लीट होने से पहले आप सीटेट पास हो जाते हैं तो आपका सीटेट वैलिड नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं। दूसरा पॉइंट आपको दिख रहा होगा certificate name mismatch. Certificate name mismatch जैसा कि आप सभी को पता होगा बहुत से अभ्यर्थियों के साथ होता है। टेंथ में और ट्वेल्थ में दोनों का स्पेलिंग मिस्टेक देखने को मिलता है। बहुत सारे अभ्यर्थियों का होता है कि टेंथ में कुछ और नाम है और स्पेलिंग मिस्टेक के कारण ट्वेल्थ में कुछ और नाम हो जाता है। तो यह स्पेलिंग मिस्टेक नेम मिसमैच होता है, इसको आप सही करवा लीजिएगा अगर आपके पास टाइम है तो, नहीं तो जब आप आवेदन कीजिएगा शिक्षक भर्ती के लिए उस समय एफिडेविट्स लगा दीजिएगा, जिससे कि आगे आपको कोई तकलीफ ना हो। आगे नेक्स्ट पॉइंट पर देखिए, दिख रहा होगा certificate mark mismatch. Certificate mark mismatch कैसे होता है? देखिए, अगर आवेदन का समय दिया जाता है, जिस टाइम पे आप आवेदन करते हैं उस समय आवेदन का समय अगर टेंथ का, ट्वेल्थ का या ग्रेजुएशन का किसी भी आ, मतलब जो है एकेडमिक का मार्क आप ज़्यादा भर देते हैं और आपका जो सर्टिफिकेट है उसमें मार्क कम है, तो हो सकता है कि आगे आपको इसके वजह से गलती होगी, क्योंकि आगे जब आपका सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन किया जाएगा आपके मेधा सूची से, मतलब सेम मैच नहीं करेगा, तो आपका मार्क मिसमैच निश्चित रूप से इसको माना जाएगा। तो साथियों, अगर ऐसा आपसे हो जाती है आवेदन के समय, शिक्षक भर्ती के आवेदन के समय, तो एक आपत्ति का समय दिया जाता है, उस आपत्ति के समय में आप उसको ठीक कर सकते हैं। किसी गलती के कारण हो जाता है, मान के चलिए आपका मेरिट बनता है 66% और आपको किसी गलती की वजह से उसका 68 बन रहा है, 67 बन रहा है, तो यह गलती है, त्रुटि है, इसी कारण आपत्ति का जब समय दिया जाएगा उसको सुधार कर लीजिएगा। यही है मार्क मिसमैच। आगे है सर्टिफिकेट नॉट वैलिड, या ट्रेनिंग का हो, सीटेड का हो, है ना, और फेक सर्टिफिकेट। देखिए फेक सर्टिफिकेट का बात करें तो इस बार सिक्स्थ फेज के नियोजन इकाई में जो चरण अभी चल रही थी छठे चरण की, इसमें बहुत से ऐसे अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट्स देखने को मिला कि उसका सर्टिफिकेट जो था फेक था, फर्जी था। तो साथियों, अगर फर्जी आपका डॉक्यूमेंट्स है तो निश्चित रूप से अप्लाई नहीं कीजिएगा, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि बाद में सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के बाद उसको निकाल दिया जाता है। फोर नंबर पे जैसे आपको दिख रहा होगा कि सर्टिफिकेट नॉट वैलिड, अगर आपका सर्टिफिकेट वैलिड नहीं है तो फिर भी आपको टीचर नियोजन से बर्खास्त किया जा सकता है। चलिए साथियों, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। साथियों, नेक्स्ट पॉइंट जैसा कि आपको दिख रहा होगा सिक्स नंबर पे कि आरक्षित सर्टिफिकेट नोट अटैच्ड। साथियों, इसको आसान भाषा में बोले तो अगर आप आवेदन जिस समय कर रहे होते हैं शिक्षक बहाली के लिए, उस समय आप अगर E B C, B C, E W S, S C, S T या फिजिकल जो डिसेबल लोग होते हैं, विकलांग, उसके बाद फ्रीडम फाइटर, उस समय आप अगर यह सारा डॉक्यूमेंट्स नहीं लगाते हैं, यह सारा सर्टिफिकेट नहीं लगाते हैं, तो आपको आरक्षण नहीं मिलेगा। और देखिए और पॉइंट्स है कि आरक्षित सर्टिफिकेट अप्लाई के समय का ही होना चाहिए। मान के चलिए आप विकलांग के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आपको आरक्षण चाहिए विकलांग में, तो आपका जो विकलांग सर्टिफिकेट होना चाहिए वह अप्लाई के समय से पहले का होना चाहिए, ना कि अप्लाई करने के बाद जिस समय नियोजन में काउंसलिंग होगी उस समय आप बोलेंगे कि मेरा अभी बना हुआ है विकलांग सर्टिफिकेट, तो आपका वैलिड नहीं होगा। अप्लाई है ना के पहले का होना चाहिए कोई भी सर्टिफिकेट, आरक्षित सर्टिफिकेट। यह बात सबों के साथ हो सकता है, E B C, B C, E W S और एस सी, एस टी जो भी कैंडिडेट हैं सबों के साथ जो है वह आवेदन से पहले वाला वो डॉक्यूमेंट्स लगेगा, सर्टिफिकेट लगेगा, आरक्षित सर्टिफिकेट, जो भी रिजर्वेशन सर्टिफिकेट होती है। आगे देख लीजिए, नेक्स्ट पॉइंट, यह भी बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है एट नंबर पे, जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि ट्वेल्थ ग्रेजुएशन ट्रेनिंग में 50 परसेंट से कम मार्क। साथियों, ऐसा नियमावली में लिखा गया है कि अगर आपका ट्वेल्थ ग्रेजुएशन और ट्रेनिंग में 50 परसेंट से कम मार्क है तो आप टीचर नियोजन के लिए आप वैलिड नहीं हैं। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट को। नेक्स्ट पॉइंट जैसा कि आपके सामने में दिख रहा होगा साथियों कि स्पेशल टीचर के लिए ऑनर्स या सब्सिडरी में स्पेशल सब्जेक्ट अनिवार्य होना चाहिए। साथियों, इसको आसान भाषा में बोले तो अगर आप कोई स्पेशल टीचर बनते हैं, मतलब मान के चलिए सिक्स टू एट में आप हिंदी, संस्कृत, मैथिली, उर्दू या किसी अन्य विषय के स्पेशल टीचर बनते हैं, तो आपके सब्सिडरी या ऑनर्स में ग्रेजुएशन में आपका वह सब्जेक्ट होना चाहिए जिससे आप टीचर बने हैं। जैसे कि अगर आप हिंदी के टीचर बनते हैं तो आपको हिंदी ऑनर्स में या सब्सिडी में होना चाहिए निश्चित रूप से, अन्यथा आप वैलिड नहीं होंगे। आप आगे जाकर रस्टिकेट हो सकते हैं, शिक्षक बहाली से रिजेक्ट हो सकते हैं। देख लीजिए नेक्स्ट पॉइंट को। साथियों, अगर आप उर्दू के टीचर बनना चाहते हैं या अप्लाई किए हैं उर्दू के टीचर बनने के लिए, तो आपका ट्वेल्थ में उर्दू सब्जेक्ट होना अनिवार्य है, वह भी 100 मार्क का। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि उर्दू टीचर सिक्स टू एट के लिए ऑनर्स या सब्सिडी में उर्दू सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। साथियों, अगर आप उर्दू के टीचर बनना चाहते हैं या उर्दू के टीचर के लिए अप्लाई किए हैं सातवें चरण शिक्षक बहाली में, तो आपका ऑनर्स या सब्सिडरी में उर्दू सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। ऐसा मैंने इससे पहले वाले पॉइंट में भी बताया। साथियों, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे पॉइंट है जिसके कारण आप टीचर नियोजन से रिजेक्ट हो सकते हैं अगर आप में यह गलती या खामियां रही तो। देख लीजिए एक एक करके, इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए आज के वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हुआ होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक छोटा सा लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए वीडियो में अभी तक बने हैं तो thanks for watching. Please subscribe my channel for the latest update.